सेवेंथ क्लास आपका politics का फर्स्ट चैप्टर मैं स्टार्ट करा दिया था और रीडिंग करा भी दी थी आपकी लाइव क्लास में। अब आगे की देखते हैं। A democratic government of the people, by the people and for the people has a set of guidelines. एक लोकतांत्रिक सरकार जो है, जो कि लोगों के द्वारा होती है, लोगों की होती है, लोगों के द्वारा होती है और लोगों के लिए होती है, उसकी कुछ गाइडलाइंस हैं, कुछ नियम हैं। For example a framework called a constitution. कैसे? एक किताब है जिसे हम कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं, उसमें इन नियमों को दिया गया है। This framework or written constitution of India defines the rule of law for our country that ensure equality of the citizen of India. Constitution की आपकी बुक है, ये क्या करती है? This framework of written constitution of India defines the rule of law. जो नियम बनाए गए हैं, जो कानून बनाए गए हैं, वो इस किताब में लिखे गए हैं हमारे देश के। That इंश्योर, और ये, ये चीज़ श्योर करती है कि इक्वालिटी, जो समानता है, वो देश में बनी रहे, जैसे हमारे देश में बनी रहे। It is the fundamental right of all the citizen to protest their dignity and no one can violate it. ये उनका फंडामेंटल अधिकार है दैट कि अगर लोगों की डिग्निटी, उनके आत्मसम्मान को ठेस पहुंचाई जा रही है तो वो उसको रोक सकें, ठीक है। No one can violate it, कोई भी उसको नुकसान ना पहुंचाए, किसी व्यक्ति के आत्मसम्मान पर कोई आँच ना आने पाए, इस चीज़ को ये इंश्योर करती है, ठीक है। One of the most important feature of a democratic government is people's power. एक लोकतांत्रिक सरकार की सबसे बड़ी और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो होती है वो है लोगों की ताकत। A democratic government is formed for the people. एक डेमोक्रेटिक जो लोकतांत्रिक सरकार है वो लोगों के लिए बनाई जाती है, एंड बाय द पीपल, और लोगों के द्वारा बनाई जाती है। The power with people in a democracy doesn't end with voting for their candidate. जो व्यक्तियों की पावर है, जो उनके पास वोट करने की शक्ति है, वो सिर्फ वोट डालने के बाद या कैंडिडेट को चुनने के बाद ही ख़त्म नहीं होती है। Their responsibility and power lies after election too. Election ख़त्म होने के बाद भी उनकी ताकत उतनी ही रहती है। People have the right to equality and the responsibility to treat everyone equally. जो व्यक्ति है उसका ये अधिकार है कि उसको समानता मिले और साथ ही साथ उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि वो दूसरों को भी समान तरीके से ट्रीट करे। All must put in their efforts to maintain the dignity of citizen. सभी लोगों को इस चीज़ में अपना सहयोग देना होगा कि वो जो सिटीज़न है, जो लोग हैं इस देश के, उनकी जो डिग्निटी है, आत्मसम्मान है, उनकी रक्षा की जा सके। They have the power to protest for the equality and protest their dignity. उनके पास ये ताकत है कि वो अपनी इक्वालिटी के लिए और अपनी डिग्निटी के लिए प्रोटेस्ट कर सकते हैं। अगर कोई भी उनकी समानता पर या उनकी डिग्निटी पर हानि पहुंचाता है तो वो उसके खिलाफ आवाज़ उठा सकती हैं। Many times in our country हमारे देश में बहुत बार the right of equality is attacked in the case of Sarla. हमारे देश में जो समानता का अधिकार उस पर बहुत बार आप कह सकते हैं हाँ हमला एक तरीके से हुआ है, उसको हानि पहुंचाई गई है, जैसे कि हमने सरला का एक केस पढ़ा अपनी बुक में, उसी तरीके से। People are often discriminated on the basis of financial status. लोगों को उनके आर्थिक स्थिति के आधार पर अलग कर दिया जाता है। In the Vedic period the Indian society was divided into caste. अगर हम वैदिक पीरियड की बात करें तो इंडिया जो है वो कास्ट के ज़रिए डिवाइडेड थी। But a democratic country it completely reject this. लेकिन अगर हम एक लोकतांत्रिक देश की बात करें तो वो इस कास्ट सिस्टम को बिल्कुल रिजेक्ट करती है, मना करती है। All citizen of India have the right to protest their dignity and seek justice to protect it. जितने भी व्यक्ति हैं इंडिया के, उनके पास ये अधिकार है कि वो अपने आत्मसम्मान की रक्षा करें और यदि कोई उसे हानि पहुंचाए तो वो उसके लिए न्याय की मांग कर सकते हैं। Sarla could have exercised her right by not going back home quietly. Sarla ऐसा कर सकती थी कि वो अपने इस राइट का सहारा लेते हुए उस होटल के अंदर जा सकती थी, बट उसने ऐसा नहीं किया और वो शांति से घर वापस चली गई। She could have consulted the concerned organisation such as such as social activities to raise her voice against inequality. जो सोशल एक्टिविस्ट हैं, जो uh, समाज के सहयोग के लिए कार्य करते हैं, वो उनके पास जाकर मदद मांग सकती थी या उनसे इस बारे में कह सकती थी और इस इनइक्वालिटी के खिलाफ अपनी आवाज़ उठा सकती थी। We should never ever compromise with dignity. हमें कभी भी डिग्निटी के साथ, अपने आत्मसम्मान के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। In the words of doctor Bhimrao Ambedkar, who was one of the architect of Indian constitution, अगर हम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के शब्दों पर जाए, जो कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में उनका सबसे महान योगदान रहा है, one must resolve to lay down one's life in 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 enriching the noble ideas of self respect and in bettering one's human life. Nothing is more disgraceful for a brave man than to live for devoid of self respect. उनका कहना है कि one must resolve to lay down one's life in enriching the noble ideas of self respect, कि एक व्यक्ति को उसके जो सेल्फ रिस्पेक्ट है, उसका जो आत्मसम्मान है, उसके कभी भी नीचे नहीं गिराना चाहिए। उसको हमेशा जितना है उसका उतना ही रहना चाहिए, उस पर कभी कोई आँच नहीं आनी चाहिए, क्योंकि ये सबसे एक आप कह सकते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ होती है ह्यूमन लाइफ की। नथिंग is more disgraceful, किसी व्यक्ति के लिए इससे शर्मनाक बात कोई नहीं होगी फॉर अ ब्रेव मैन, एक बहादुर व्यक्ति के लिए, that to live life devoid of self respect, कि उसे एक ऐसा जीवन जीना पड़े जिसमें उसका आत्मसम्मान ना हो। It is sad that even today, ये बहुत दुख की बात है कि आज भी caste system is deep rooted in remote areas. जो कास्ट सिस्टम है, जो जाति का जो एक सिस्टम है वो अभी भी हमारे जो आप कह सकते हैं बहुत गाँव वाले एरियाज़ हैं या जो निम्न स्तर के एरियाज़ हैं वहाँ पर इसे अभी भी बहुत माना जाता है। इन सिटीज़ ऑल्सो, शहरों में भी माना जाता है। Some educated people look down upon some section of society, जो बहुत कुछ ऐसे लोग होते हैं जो पढ़े लिखे तो हैं लेकिन एक सोसाइटी के एक वर्ग, जो निचला वर्ग है, उसको घृणित नज़र से देखते हैं। Such thinking and action like that of the security guard degrade the dignity of people and that defeat the purpose of democratic government. तो ऐसे लोग, जैसे कि अभी हमने सिक्योरिटी गार्ड के बारे में पढ़ा था उसमें, तो ऐसे लोग जो हैं वो लोगों की डिग्निटी पर, उनके आत्मसम्मान को ठेस पहुंचाते हैं और जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का जो एक नियम होता है या आप कह सकते हैं उसका जो मतलब है उसको भी हानि पहुंचाते हैं। It is it is imperative to fight for the rights of in courts through protest and community gatherings without disturbing the peace. तो हमें क्या करना चाहिए जब ऐसा कहीं हो तो हम अपने राइट के लिए कोर्ट में जाकर बोल सकें या प्रोटेस्ट कर सकें या कम्युनिटी गैदरिंग कर सकें, शांति को भंग किए बिना हम ऐसा कर सकते हैं। लेकिन कुछ लोग जो हैं क्या करते हैं, वो दब जाते हैं। सरला भी उन्हीं में से एक थी, ठीक है ना। अब आपका यहाँ पे आता है the true democra the true democracy protect the dignity of people. जो एक सच्चा लोकतंत्र है वो प्रोटेक्ट करता है लोगों की डिग्निटी को। Every citizen in our country must feel dignified in anything he or she choose to do. हर व्यक्ति को आ, कुछ भी वो चाहे कर रहा हो, चाहे किसी भी तरीके का कार्य हो उसका, उसको उसमें एक आत्मसम्मान की भावना रहनी चाहिए। ऑल पीपल आर इक्वल, सभी व्यक्ति समान हैं। And they have the right to adopt any profession of their choice. और वो जिस तरीके का भी प्रोफेशन चाहते हैं उस तरीके का प्रोफेशन, व्यवसाय लेने का उन्हें अधिकार है। Of their choice and can go to any public place without any discrimination. और वो किसी भी पब्लिक प्लेस पर जा सकते हैं बिना किसी भेदभाव के। Their occupation should be their pride. उनका जो ऑक्यूपेशन है, व्यवसाय है, वो उनका सम, वो उनका प्राइड होना चाहिए, गर्व होना चाहिए। And no one has the right to degrade anyone irrespective of the caste, creed, religion, social और फाइनेंशियल स्टेटस। और किसी को भी ये अधिकार नहीं है कि किसी व्यक्ति के स्टेटस को देखकर, उसके जाति को देखकर, उसके रिलीजन को देखकर उसको नीचे, उसको उसका जो अधिकार है उसे दूर करें। Earlier people were given work based on their caste. शुरू में क्या होता था, लोगों को कास्ट के हिसाब से काम दिया जाता था। इन अ डेमोक्रेसी, एक लोकतंत्र में, it is against the law, ये लॉ के खिलाफ है। Forcing someone into a specific occupation by society or disrespecting someone's choice of work may result into a damaged dignity. किसी को उसके किसी को उसके जो ऑक्यूपेशन वो करना चाहता है उसके अलावा कोई दूसरा ऑक्यूपेशन दें जो वो नहीं करना चाहते उसको फोर्स करें तो ये व्यक्ति की जो चॉइस है उसके एक तरीके से डिसरिस्पेक्ट होगी और उसकी जो डिग्निटी है उस पर भी ये काफ़ी बड़ा डैमेज होगा। तो मैंने आज आपको यहाँ करा दिया। नेक्स्ट में मैं आपको यहाँ से कराऊंगी, अगर लाइव क्लास हुई तो लाइव क्लास में, वरना मैं यहाँ से आपको कराऊंगी, ठीक है। तो इसको आप लोग देख लीजिएगा।